घर छोड़कर भागी पत्नी ने इस बार अपने भाई से देवर पर हमला कराया। खबर बरेली से है। उत्तर प्रदेश स्वास्थ्य विभाग में लिपिक शाहरान अली पर बरेली थाना किला के मोहल्ला फूलवालान के गुंडे नूरैन उर्फ गुड्डू ने कातिलाना हमला करके घायल कर दिया। घटना गुजरी शाम लगभग साढ़े दस बजे की है। दरअसल नूरैन शाहरान अली के बड़े भाई वरिष्ठ पत्रकार इमरान नियाज़ी का साला है। नूरैन की बहन रेहाना उर्फ डाली सात साल पहले काफी नकदी और जेवर लेकर चुपके से भाग गई और ससुरालियों के खिलाफ दहेज व गुजारा भत्ता समेत गंभीर धाराओं में झूठे मुकदमे दर्ज करा रखे हैं, जो कि अदालतों में विचाराधीन हैं। अब रेहाना मुकदमों में आरोपों के सबूत पेश करने से बचने और मुकदमे खत्म कराने का दबाव बनाने के लिए पति व ससुरालियों पर हमले करा रही है। लगभग तीन साल पहले भी रेहाना उर्फ डॉली ने अपने भाई से थाना किला के बाजार संदलखा में अपने पति पर हमला करके घायल किया। इसकी थाना किला में N C R दर्ज करके मेडिकल कराया। मेडिकल रिपोर्ट मिलने के बाद पुलिस ने धाराएं बढ़ाने की बजाय मामला ठंडे बस्ते में डाल दिया। इसके बाद गुजरे साल रेहाना के गुंडे भाई से थाना प्रेम नगर के मारवाड़ी गंज में मूर्ति नर्सिंग होम के सामने पति की घेराबंदी कराई थी। दरअसल नूरैन गिरोह बंद गुंडा है, जेल भी जा चुका है, कई तरह के धंधे करता है। इसके खिलाफ थाना किला में ही कई मुकदमे दर्ज हैं। आए दिन शिकायतें होती हैं, लेकिन कुछ धार्मिक नेताओं के दबाव में पुलिस आज तक इस पर सख्त कदम नहीं उठा सकी है। इसको पाकिस्तान से खासी सपोर्ट रहती है। रेहाना ने पैसा वसूली के लिए पति समेत ससुरालियों पर दर्जनों गंभीर धाराओं में महिला थाने में मुकदमा दर्ज कराया। चूंकि झूठे आरोपों के साथ मुकदमा लिखाने के बाद मुकदमे में आरोपों को साबित करना नामुमकिन होता देखकर रेहाना मुकदमा खत्म करने का दबाव बनाने के लिए हमले करा रही है। बताते चलें कि रेहाना का भाई नूरैन कलकत्ता से चप्पल की आड़ में कई तरह का धंधा करता है। फिलहाल पुलिस ने खबर लिखे जाने तक एफआईआर दर्ज नहीं की थी। घायल को थाने से चौकी, चौकी से थाना के बीच दौड़ाया जा रहा है।
क्या नाम है आपका?
मोहम्मद शाहरान अली।
आ, क्या करते हैं आप?
मैं गवर्नमेंट जॉब में हूँ, सीएम ऑफिस बहराइच।
आ, ये आज आपके साथ जो चोटें वगैरह लगी हैं, क्या मामला है ये?
ये मामला है, ये मेरे बड़े भाई हैं, उनके साले हैं, उनका मुकदमा चल रहा है, कोर्ट में है। आज तरावीबाद में मुल्कपुर बजरिया आया था किसी काम से, तो वहाँ पे आए उन्होंने और गाली बकने लगे। उनके एक इतना बड़ा सा कोई डंडा था रख के उससे उन्होंने मारपीट शुरू कर दी मेरे हाथ पैरों में और ये कान वान में चोट आई है काफ़ी।
ये हमें तो ये पता चला कि काफ़ी लोगों ने आपकी घेराबंदी करने के साथ घेराबंदी करी और फिर
खैर अब वो काफ़ी लोग थे लेकिन मारपीट एक ही आदमी ने करी।
आ, क्या नाम है उसका?
उनका गुड्डू कहते हैं, नूरैन है शायद नाम।
कहाँ के रहने वाले हो?
ये फूल वालों मोहल्ला फूल वालों थाने किला।
फूलवालान। आप थाने गए क्या?
थाने गए थे, पहले थाने गए थे हम थाने के लिए। वहाँ पे उन्होंने कहा आप एप्लीकेशन लिख दो, हमने उनको एप्लीकेशन दी तहरीर। फिर उन्होंने मुलुकपुर चौकी भेज दिया। मुलुकपुर चौकी वाले एस I साहब उनके घर पे गए। फिर वो थोड़े दस पंद्रह मिनट आधे घंटे बाद लौटे तो फिर हमसे बोले अब आप सुबह ग्यारह बजे आइए।
ये तो मेडिकल उन्होंने आपके मेडिकल कराने को क्या कहा उन्होंने?
ये तो वो पुलिस जानते, मैं क्या कर सकता हूँ उसमें, उनकी ड्यूटी है।
अब आप क्या चाहते हैं?
अब जो कार्रवाई चाहते हैं, हमने अपना मेडिकल कराया है, अब देखते हैं पुलिस क्या करती है।